Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम शुरू करने वाले हैं आपकी poem A Thing of Beauty by John Keats. इस पोएम के थ्रू पोएट ये मैसेज देना चाहते हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जो हमें सुंदर लगती है, जब भी हम उसके बारे में सोचते हैं तो हमारी आंखों में उसकी जो ब्यूटी है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है और वो सिर्फ और सिर्फ हमें खुशी देती है। चाहे हम बीमार हो, चाहे हम सैड हो, जब भी उस चीज़ के बारे में हम सोचेंगे हमें हमेशा हैप्पीनेस मिलेगी और इस चीज़ की जो ब्यूटी है वो हमेशा बढ़ती रहेगी, कभी कम नहीं होगी। तो देखते हैं इसकी line by line summary and साथ साथ इसके वर्ड मीनिंग्स भी। Let's start. तो पोएम शुरू होती है, A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness. यानी ये जो thing of beauty है, it's a joy forever, मतलब जब भी हम इसके बारे में सोचेंगे हमें हमेशा खुशी मिलेगी, हैप्पीनेस जो है वो मिलेगी। और इसकी जो लवलीनेस है, इसकी जो ब्यूटी है वो हमेशा इंक्रीज होती रहती है, कभी भी कम नहीं होती। एंड नेक्स्ट वो कहते हैं, but will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet bread. अब इमेजिन करो एक बहुत हॉट समर डे है एंड उस दिन आपको एक बहुत अच्छे से बड़े से पेड़ के नीचे ठंडी ठंडी छाया मिल जाती है, तो उससे क्या हो जाता है, आपको बहुत अच्छा लगता है। सिमिलरली ये जो thing of beauty है ये एक ऐसा एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करती है, ये एक ऐसी प्लेजेंट शेडी प्लेस प्रोवाइड करती है अंडर ट्रीज, जो कि हमें एक स्लीप देती है that is full of sweet dreams, good health and ये सारी चीजें। नेक्स्ट पोएट कहते हैं, Therefore, on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. इसीलिए हर सुबह जब हम ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फ्लावर्स को देखते हैं तो हम क्या करते हैं, उनको चुनते हैं और उनसे बहुत सुंदर सुंदर गार्लैंड्स, गार्लैंड्स यानी कि मालाएं जो हैं हम वो बनाते हैं एंड वो हमारा एक तरीका है अर्थ के साथ बाइंड करने का। क्यों? बिकॉज अर्थ ने हमें बहुत सारी thing of beauties जो है वो यहाँ पे दी है। अब रेदिंग का मतलब क्या हुआ? मेकिंग। तो वही पोएट यहाँ पे कह रहे हैं ये हमारा एक वे है, ये जो हम सुंदर सुंदर फ्लावर्स को चुनते हैं, उनसे गार्लैंड्स बनाते हैं, ये एक तरीके से हमारा तरीका है अर्थ के साथ बॉन्ड बनाने का। सो, वो कहते हैं, spite of despondence of the inhuman dearth, of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy और over darkened ways. तो यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि डिस्पाइट द फैक्ट कि बहुत ज़्यादा सैड हो हम, डिस्पॉन्डेंस यानी कि सैड, और बहुत ज़्यादा ग्लूमी डेज हो, एंड इस दुनिया में चाहे कितने भी अच्छे सोल्स की कमी क्यों ना हो गई हो, डर्थ मतलब lack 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 of inhuman Lack of inhuman souls, चाहे उनकी कमी क्यों ना हो गई हो, लेकिन ये जो thing of beauty है इन सब चीज़ों के बारे में हम भूल जाते हैं जब हम इसके बारे में सोचते हैं। तो चाहे अच्छे लोगों की कमी क्यों ना हो, चाहे लोगों में ह्यूमैनिटी रहे या ना रहे, ये जो thing of beauty है ये हमेशा हमें हैप्पीनेस प्रोवाइड करेगी जब हमें ऐसा लगेगा कि हमारे अराउंड कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। तो वही कह रहे हैं of all unhealthy and over darkened ways. Over darkened यानी कि वो दिन जब हमें ऐसा लगता है कि नहीं, हमारे आसपास बिल्कुल भी कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, हम बहुत सैड हो जाते हैं, बहुत ग्लूमी हो जाते हैं, या जब हम बीमार होते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि अब कुछ भी नहीं कर सकते हम। तो इन सब चीज़ों को ये जो thing of beauty है ओवर पावर करती है। नेक्स्ट क्या कहते हैं poet? Made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. तो वो यही कह रहे हैं कि हाँ, इन दिनों में जब हमें ऐसा लगता है कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ हो जो हमें हैप्पीनेस दे, तो यही है वो thing of beauty जो ये जो परेशानियां हमें नज़र आती हैं, जो प्रॉब्लम्स हमें नज़र आती हैं, उसके जो बड़े-बड़े क्लाउड्स नज़र आते हैं हमें कि हाँ हमारे आसपास सिर्फ और सिर्फ, अ, जो सैडनेस है उसके क्लाउड्स हैं, इन सबको दूर कर देती है। पाल यानी कि क्लाउड्स हमारी डार्क स्पिरिट्स को क्या कर देती है, वो लिफ्ट कर देती है। हम हैप्पी फील करते हैं, हम अच्छा फील करते हैं, हम लाइट फील करते हैं। तो नेक्स्ट क्या कहते हैं poet? Such the sun, the moon, trees old and young, sprouting a shady boon. यानी कि यहाँ पे पोएट हमें बताते हैं कि अर्थ ने हमें कितनी सारी ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करी हैं जो कि thing of beauty है, जो कि हमें नेचर से मिली है। तो उन्हीं को वो यहाँ पे गिन रहे हैं, चाहे वो सन हो, चाहे वो मून हो, चाहे वो ट्रीज हो, चाहे वो ओल्ड हो, चाहे यंग हो। जब भी इन सब चीज़ों को हम देखते हैं तो हमें इस चीज़ को सोचना चाहिए कि ये एक ब्लेसिंग है। कहा है ना उन्होंने, स्प्राउटिंग अ शेडी बून, यानी कि एक तरीके से ये हमें ब्लेसिंग की तरह जो है वो मिले हैं। ये सारे thing of beauty जो है, जो हमें अर्थ की तरफ से, जो नेचर की तरफ से मिली है, वो यहाँ पे काउंट करते हैं poet. For simple sheep and such are daffodils with the green world they live in. यानी कि ऐसा नहीं है कि ये जो अर्थ की प्रोवाइड करी हुई thing of beauty है ये सिर्फ हमारे लिए, सिर्फ ह्यूमंस के लिए है, बट ऑल्सो फॉर एनिमल्स। अगर हम शीप की बात करें या फिर अगर हम यहाँ पे बात करें प्यारे प्यारे फ्लावर्स की, जैसे डैफोडिल्स की बात करें, तो ये सारे जब हम इनको फॉरेस्ट्स में देखते हैं तो ये कितने ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं। तो ये लिखा है ना उन्होंने with the green world they live in, तो इसका मतलब हुआ यहाँ पर इन द फॉरेस्ट। तो जब ये सारी चीज़ें हम देखते हैं तो हमें क्या लगता है, हमें हैप्पीनेस फील होती है। तभी हम नेचर के पास जाने की कोशिश करते हैं। हम माउंटेन्स में क्यों जाते हैं, हम ऐसी जगहों पे क्यों जाते हैं जहाँ हमें कनेक्ट फील हो नेचर के साथ, क्योंकि हमें हैप्पीनेस मिलती है। तो वही यहाँ पे पोएट कह रहे हैं and clear rills. Clear rills मतलब साफ छोटी-छोटी पानी की जो नहरें हैं उन्हें कहते हैं, या जो स्ट्रीम्स हैं उन्हें कहते हैं Rills that for themselves a cooling covert make against the hot season the mid forest break. तो क्या कहते हैं, इवन जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी के दिन होते हैं, इवन जो नेचर है अपने लिए एक बहुत ही ब्यूटीफुल थिंग ऑफ ब्यूटी जो है वो क्रिएट करता है। कैसे कि आपने कूलिंग कोवर्ट देखे होंगे, यानी कि कोवर्ट होते हैं area of thick low bushes. अब इन एनिमल्स के लिए जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है फॉरेस्ट में तो एनिमल्स क्या करते हैं, वाटर होल्स के पास जाते हैं। तो वो जो एरिया है वो कितना ही प्रिटी लगता है जब वहाँ पे क्लियर रिल्स यानी छोटी छोटी पानी की जो स्ट्रीम्स हैं वो बह रही होती है, उसके साथ में इतने प्रिटी प्रिटी फ्लावर्स होते हैं एंड छोटी छोटी जो बुशेस होती हैं वो होती हैं। तो एक तरीके से क्या वो जो ये बुशेस है, जब इनके अंदर जो एनिमल्स हैं वो छुप के बैठते हैं तो उनको क्या मिलती है, उनको शेड मिलती है, उनको जो ब्यूटी है वो इस चीज़ को एक्सपीरियंस करते हैं। तो नेचर भी इन, इन टाइम्स जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, even at that time nature जो है अपने लिए खुद एक तरीके से कूलिंग एटमॉस्फेयर जो है वो क्रिएट करता है एंड इसी के बारे में वो यहाँ पे बात कर रहे हैं। Rich with a sprinkling of fair musk rose blooms, यानी यहाँ पे पोएट कह रहे हैं ये इसके साथ साथ ये जो ब्यूटी है उसके साथ साथ किसकी खुशबू आती है, जो मस्क रोज होते हैं जब वो खिलते हैं तो उनकी जो खुशबू है वो हर तरफ स्प्रिंकल हो जाती है, यानी कि हर तरफ वो फैल जाती है। तो इमेजिन कितना ही अच्छा लगता होगा जब प्यारी प्यारी मीठी मीठी ऐसी खुशबू आती है इन फ्लावर्स की, ठंडा ठंडा पानी साइड से बह रहा होता है, साइड में शेड भी होता है, प्यारे प्यारे फ्लावर्स होते हैं। तो ये एक तरीके का क्या है, नेचर ने क्रिएट किया है एक थिंग ऑफ ब्यूटी। तो नेक्स्ट वो यहाँ पे कहते हैं and such too is the grandeur of the dooms. Grandeur of the dooms का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, पोएट ये कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि हम इस थिंग ऑफ ब्यूटी को ढूंढ सकते हैं just in the living beings या उस चीज़ के उस चीज़ में जो हमारे सामने है, but even in death there is beauty. And किस तरीके से जब हम किसी बहुत एपिक हीरो की कहानी सुनते हैं, ठीक है, जब हम बड़ी-बड़ी कहानियाँ सुनते हैं, पढ़ते हैं, या बड़े-बड़े किंग्स हो गए उनके बारे में जब हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो we see there is beauty in their death also. The way they approach their death, the way they die, the way they fight, the way they fight battles, तो उस तरीके में भी जो ब्यूटी है वो हमें नजर आती है। तो यही मतलब हुआ ग्रैंड्योर्स ऑफ द डूम का। अब यहाँ पे क्या कहते हैं, we have imagined for the mighty dead. तो इसी चीज को वो यहाँ पे लिंक करते हैं। फॉर इंस्टेंस आप किसी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट पे जाते हो एंड वहां पे जाके जब आप आसपास की सारी चीजों को देखते हो, ऑब्जर्व करते हो, तो कहीं ना कहीं आपको एक बहुत ही डिफरेंट फीलिंग जो है वो आप रिसीव करते हो। जैसे कि आपको लगता है कि यहाँ पे क्या हुआ होगा, कैसे हुआ होगा, या यहाँ पे किसी ऐसी जगह पे जाते हो जहाँ पे वॉर जो है या जो बैटल्स है वो हुए हैं, तो जब उनके बारे में आप इमेजिन करते हो तो एक अलग तरीके की फीलिंग जो है वो आप एक्सपीरियंस करते हो। तो वो चीज़ को भी यहाँ पे जो पोएट है क्या कहते हैं, that is also a thing of beauty, जो कि हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जो हम एक्सपीरियंस सिर्फ लिविंग बींग्स में नहीं कर रहे ऑल्सो इन डेथ जो हम इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं उसके बारे में सोच के। तो वही यहाँ पे ये कहते हैं, all lovely tales that we have heard और read, an endless fountain of immortal drink pouring onto us from the heavens brink. तो यहाँ पे पोएट कहते हैं कि ये सारी की सारी कहानियाँ जो हमने सुनी हैं, जो हम सुनते आते हैं, ये सारी चीज़ें एक तरीके की ब्लेसिंग है। एंड ये ब्लेसिंग हमें कहाँ से मिल रही है? तो वही कहते हैं कि एक एंडलेस फाउंटेन है, ऐसी फाउंटेन जिसका कोई एंड नहीं है, जो कभी भी बंद नहीं हो सकती, of immortal drink. Immortal is something, वो चीज़ जो कि कभी ख़त्म नहीं हो सकती, समथिंग दैट नेवर डाइज। तो वो जो ड्रिंक है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। ये जो फाउंटेन है it has this immortal drink जो कहाँ से पोर हो रही है? डायरेक्टली फ्रॉम द हेवन। यानी कि ये सारी की सारी ब्यूटीफुल चीज़ें जो हम एक्सपीरियंस करते हैं in living, even the things that are not there, that are dead, ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये ब्लेसिंग्स हैं जो हमें कहाँ से मिल रही हैं? From directly from the heaven. And यहाँ पे ये जो पोएम है वो खत्म हो जाती है। तो अगर हम इस पोएम की बात करें तो यहाँ हम देखते हैं पोएट कह रहे हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जो हमें हैप्पीनेस देती है, कोई भी ऐसा thing of beauty, चाहे वो कुछ भी क्यों ना हो, जो हमने फील करी हो, जो हमने एक्सपीरियंस करी हो, वो चीज़ हमेशा थ्रू आउट हमें हैप्पीनेस देगी। It will be a joy that is everlasting. उसकी जो ब्यूटी है, उसकी जो लवलीनेस है, कभी वो ख़त्म नहीं होगी। एंड यही ऐसी चीज़ है, जब भी हम सैड होते हैं, जब हम सिक होते हैं, यही चीज़ है जो हमारी ड्राइविंग फोर्स बनती है, जो हमें हैप्पीनेस देती है, जो हमें पुश करती है फॉरवर्ड टू डू समथिंग। तो अब हम देख लेते हैं इस पोएम में कौन से कौन से लिटरेरी डिवाइसेस यूज किए गए हैं। Let's have a look. तो इस पोएम में जो दो मेन लिटरेरी डिवाइसेस यूज किए गए हैं वो है एलिट्रेशन, जैसे कि हैव हर्ड जो हम लास्ट स्टैंजा में देखते हैं almost, and then is imagery. Imagery का हम एग्जाम्पल देखते हैं जब पोइट बताते हैं ग्रैंड्योर ऑफ डूम्स के बारे में, जब वो हमसे इमेजिन कराते हैं एक ऐसी जगह जहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल सी सीनरी हो, जैसे कि कूलिंग कोवर्ट्स हो, डैफोडिल्स हो, ये सारी चीज़ें। सो, ये तो थी summary of the poem a thing of beauty by John Keats. हमने देखी उसकी line by line explanation, हमने उसके साथ साथ डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स भी देखे और देखे उसके लिटरेरी डिवाइसेस। अब आप मुझे बताना इन कमेंट सेक्शन कि आपको क्या लगता है कि आपकी लाइफ में ऐसी कौन सी चीज़ है that is a thing of beauty जिसके बारे में आप जब भी सोचते हो आपको बहुत अच्छा लगता है। That's all for this video. Now until the next video, keep practicing, keep learning.